नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 23, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं लिखा हुआ if tan alpha plus cot alpha equal to 2 दे रखा है, देन टेन की पावर 20, ये बच्चों जो 20 लिखा है ये टेन की पावर 20 अल्फा प्लस कॉट की पावर 20 अल्फा दे रखा है, इनकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, राइट बच्चों। तो आइए सॉल्व करते हैं, क्या दे रखा है यहाँ पर देख सकते हैं, यानी tan, tan alpha plus cot alpha equal to 2 दे रखा है बच्चों। तो देखिए टेन को तो सिर्फ टेन ही लिख सकते हैं, यानी टेन अल्फा प्लस कॉट का अपोजिट क्या होता है बच्चों, वन बाय टेन अल्फा लिख सकते हैं, इक्वल टू 2 है। अब देखिए टेन के नीचे कुछ भी नहीं है डिनोमिनेटर में तो 1 मान सकते हैं। अब देखिए 1 और टेन अल्फा का एलसीएम करेंगे, क्या आ जाएगा बच्चों, यानी टेन अल्फा ही आएगा। तो देखिए डिनोमिनेटर यहाँ पे 1 है, 1 को टेन अल्फा से डिवाइड करेंगे क्या आएगा बच्चों, टेन अल्फा ही आएगा, और टेन अल्फा को मल्टीप्लाई टेन अल्फा से करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, यानी tan square alpha then plus है तो प्लस टेन अल्फा से डिवाइड करेंगे टेन अल्फा को तो 1 आएगा, 1 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 1 इक्वल टू 2, देन 2 के डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो 1 मान सकते हैं, देन इक्वल टू है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट बच्चों, इसको इससे इससे, तो 1 मल्टीप्लाई टेन स्क्वायर अल्फा करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, अगेन वही आएगा, यानी tan square alpha plus 1 multiply 1 करेंगे तो क्या आ जाएगा 1 equal to 2 multiply tan अल टेन अल्फा करेंगे तो क्या आएगा 2 टेन अल्फा, राइट बच्चों। आप देख सकते हैं यहाँ पे tan square tan square alpha, और ये देखिए पॉजिटिव का इक्वल टू किस तरफ इधर आएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, यानी माइनस टू टेन अल्फा, और ये प्लस का 1 है तो plus one equal to 0, right बच्चों। अगेन देखिए यानी टेन स्क्वायर अल्फा को क्या लिख सकते हैं बच्चों, यानी टेन अल्फा का होल स्क्वायर, अब ये माइनस है तो minus two multiply tan alpha, यानी tan alpha multiply beta, beta क्या है बच्चों, यानी 1, और ये क्या आ गया alpha square minus two A B आ गया, आगे क्या आ जाएगा प्लस बी स्क्वायर, तो बी क्या दे रखा है यानी 1 का स्क्वायर 1 ही करेंगे इक्वल टू 1। तो देखिए किसका फॉर्मेट आ गया, यानी ए का square minus two A B plus B square, इसका फॉर्मूला क्या होता है A square minus two A B plus B square, क्या होता है बच्चों ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए क्या दे रखा है यानी टेन अल्फा माइनस बी क्या दे रखा है बच्चों 1 का होल स्क्वायर, राइट बच्चों, इक्वल टू 0। तो अगेन यानी tan alpha minus one equal to zero, zero का स्क्वायर क्योंकि यहाँ से हटेगा रिमूव तो 0 ही हो जाएगा, राइट। तो अगेन इसे सॉल्व करते बच्चों तो देख सकते हैं यानी क्या आ जाएगा tan alpha minus one equal to zero ही होगा, राइट। जीरो का स्क्वायर करेंगे जीरो ही होगा। अब यहाँ से देखिए हम सॉल्व कर लेते क्या आ जाएगा बच्चों, यानी tan alpha equal to zero, ये माइनस का वन इधर है तो इक्वल टू का इस साइड जाएगा तो पॉजिटिव का वन आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा tan alpha equal to one. तो देखिए टेन, टेन की वैल्यू किसका वन होता है, तो राइट बच्चों, तो टेन फोर्टी फाइव का होता है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं यानी tan forty five equal to one. तो देखिए अल्फा की वैल्यू क्या आ गया बच्चों फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे लिख सकते हैं अल्फा इक्वल टू क्या आ गया बच्चों फोर्टी फाइव, राइट। अब यहाँ से हमसे पूछा क्या है, जो पूछा है वो वैल्यू पुट कर देते, तो देखिए क्या पूछा है, यानी टेन, टेन की power twenty alpha plus cot की पावर ट्वेंटी अल्फा, राइट। तो देखिए यानी टेन, यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं टेन ट्वेंटी यानी टेन अल्फा यानी टेन तो टेन अल्फा की वैल्यू क्या आएगा बच्चों फोर्टी फाइव ये आ गया, एंड then इसका स्क्वायर करें क्या है ट्वेंटी, देन प्लस को यहाँ पे लिख सकते हैं कॉट अल्फा की वैल्यू क्या फोर्टी फाइव और पावर यानी ट्वेंटी, राइट। तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू क्या होता है बच्चों वन, और वन का कितनी स्क्वायर है ट्वेंटी प्लस कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होता है वन, वन का पावर ट्वेंटी, देन वन की पावर ट्वेंटी यानी वन की पावर कितने भी टाइम्स करेंगे तो वन ही आएगा, देन प्लस अगेन वन की पावर ट्वेंटी करेंगे वन ही आएगा, देन वन प्लस वन क्या हो जाएगा टू। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा बच्चों टू। आप देख सकते हो ऑप्शन कौन सा दिया है टू, ऑप्शन नंबर बी दिया है। ओके बच्चों।